बेताल कथा, साहसी वीर। दृढ़वती विक्रमार्क को बेताल कहानी सुनाने लगा। एक समय की बात है, जब चतुरसेन नाम के राजा अन्य अनेक राजाओं को पराजित कर चक्रवर्ती सम्राट कहलाए। सम्राट चतुरसेन ने जिन देशों को जीता था, उनमें उन्होंने समर्थ शासन व्यवस्था कायम की और अच्छा यश प्राप्त किया। उनकी योग्यता ऐसी थी कि साम्राज्य में सर्वत्र शांति का राज्य था, कहीं युद्ध का भय नहीं रहा। सम्राट चतुरसेन की राजधानी श्रीरंगपट्टन थी। एक दिन महाराज चतुरसेन को यह सूचना मिली कि युद्ध का भय न होने के कारण देश के सभी युवकों में ललित कलाओं और ऐसे ही अन्य कार्यों के प्रति आकर्षण बढ़ रहा है। उन्होंने सोचा कि देश का युवा वर्ग युद्ध विद्याओं की उपेक्षा करे, यह हितकर नहीं है। इसी बात को ध्यान में रखकर उन्होंने श्रीरंगपट्टन में शस्त्र विद्याओं की प्रतियोगिताओं का प्रबंध किया। इन प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए अनेक प्रदेश के युवक उत्साहपूर्वक राजधानी में आए। उनके ठहरने के लिए नगर के परिसर में शिविर बनाए गए। प्रतियोगिताओं का आरंभ होने में अभी दो दिन शेष थे कि श्रीरंगपट्टन में अचानक एक राक्षस आ धमका। ताड़ की ऊंचाई का वह राक्षस नगर के मध्य भाग में खड़ा होकर गरज कर राजा को पुकारने लगा। महान शूरवीर और पराक्रमी चक्रवर्ती राजा चतुरसेन भी उस भयंकर रूप वाले राक्षस को देखकर भयभीत हो गए। राजन, अगर मैं चाहूँ तो अपने पैर की मामूली ठोकर से इस पूरे नगर को खंडहार बना सकता हूँ, पर मैं ऐसा नहीं करना चाहता। पर मेरी एक शर्त है, तुम उसे पूरा करने को तैयार हो? मेरी शर्त सुनो। मैं प्रतिदिन इसी समय यहाँ पर आ करूँगा। तुम्हें मुझे प्रतिदिन दो बलिष्ठ एवं स्वस्थ युवकों को मेरे आहार के लिए अर्पित करना होगा। मैं उन्हें खाकर संतुष्ट हो जाऊंगा और अन्य कोई हानि नहीं पहुंचाऊंगा, राक्षस ने कहा। चतुरसेन के सामने अभी और कोई विकल्प नहीं था। उन्होंने राक्षस की शर्त स्वीकार कर ली। उस दिन वह महाकाय राक्षस दो बलिष्ठ युवकों को लेकर राजधानी से चला गया। राक्षस के चले जाने के बाद महाराज चतुरसेन ने अपने मंत्रियों को बुला भेजा। सबने मिलकर इस घटना पर विचार विमर्शा किया। इस समस्या का हल क्या हो सकता है? अंत में सब एक निर्णय पर पहुंचे और सारे देश में इस आशय का ढिंढोरा पिटवाया गया। पहली घोषणा के अनुसार सशस्त्र विद्याओं की प्रतियोगिताएं अब नहीं चलाई जाएगी, लेकिन जो वीर हमारी राजधानी में संकट उपस्थित करने वाले इस राक्षस का वध करेगा, महाराज चतुरसेन उसका अभूतपूर्व सम्मान करेंगे, उसे अनेक पुरस्कार दिए जाएंगे।
यह ढिंडोरा सुनकर शिविरों में ठहरे कुछ युवक महाराज चतुरसेन से मिले और उनसे निवेदन किया, सम्राट, उस राक्षस की शक्ति अपार है। वह बरगद के विशाल वृक्ष को जड़ सहित उखाड़ फेंक देता है, नदियों के जल को पीकर उनका पानी सुखा देता है। उस राक्षस का सामना करने के लिए युवकों को उत्तेजित करना कदापि हितकर नहीं है, नाहक वे अपने प्राण खो बैठेंगे। उस राक्षस के बारे में कई युवकों को काफ़ी जानकारी थी। यह राक्षस हमेशा भ्रमण किया करता था और अब श्रीरंगपट्टन नगर में आया था। महाराज चतुरसेन ने सबके समक्ष अपनी धर्म संकट की स्थिति रखते हुए कहा, मैं अपनी आंखों के सामने अपने प्राणों की बलि कैसे दे सकता हूँ? महाराज, यह राक्षस कभी भी एक स्थान पर अधिक समय तक नहीं टिकता। इसके पैरों में चक्कर है। इसके द्वारा आपके राज्य में जो संकट उपस्थित हुआ है वह तात्कालिक ही है। नगर ध्वस्त होने से बच जाए और हजारों व्यक्तियों के जान माली की रक्षा हो जाए, उसके लिए अगर कुछ व्यक्तियों के प्राणों की हानि उठानी पड़ती है तो वह बहुत अधिक नहीं है। हमारे प्रदेशों में आपके द्वारा नियुक्त सामंत राजाओं ने कुछ ऐसा ही किया था। युवकों ने राजा को पूरा विवरण दिया। राजा ने निराश होकर युवकों को भेज दिया और वे स्वयं गहरी चिंता में डूब गए। दूसरे दिन भी राक्षस यथा समय राजधानी में आया और दो बलवान युवकों को लेकर चला गया। महाराज चतुरसेन अपनी असहाय हालत पर बहुत व्याकुल हुए। उन्होंने पुनः एक बार सभी मंत्रियों को बुलाया और उनके सामने अपना विचार प्रकट किया। मैं अपनी प्रजा को इस प्रकार इस राक्षस के मुख का ग्रास नहीं बना सकता। आप लोग इस समस्या का कोई हल निकालें, वरना मैं स्वयं उस राक्षस का सामना करूंगा। सम्राट चतुरसेन राक्षस के साथ युद्ध करे, इसका सीधा अर्थ था आत्महत्या करना। सारे मंत्री चिंता में पड़ गए। उन्होंने गंभीरता से विचार किया और महामांत्रिक सांबक को बुलवा भेजा। सांबक ने अंजन लगाकर मंत्रियों से कहा, मैं राक्षस की शक्ति का अनुमान नहीं लगा पा रहा हूँ। मैं यहाँ से अपनी मंत्रशक्ति के बल पर राक्षस के साथ लड़ूंगा। अगर मंत्रशक्ति अधिक प्रबल रही तो राक्षस मर जाएगा अथवा मैं अपने प्राणों से हाथ धो बैठूंगा। उस रात मांत्रिक सांबक ने राक्षस पर अपनी मंत्रशक्ति का प्रयोग करने के लिए पूजा गृह की सफाई करवाई। इसके बाद उसने अल्पना में कमल का आकार बनाकर उसके अंदर शक्ति की प्रतिमा की प्रतिष्ठा की और उसके समक्ष पद्मासन में बैठकर मंत्रोच्चारण आरंभ कर दिया।
पर कुछ ही देर में मंत्रिकों को यह खबर मिली कि मांत्रिक सांबुक खून उगलकर मर गया है। दूसरे दिन राक्षस सदा की भांति फिर नगर में आया और दो स्वस्थ युवकों को उठाकर ले गया। महाराज शत्रुसेन का मन अत्यंत व्याकुल हो उठा। मंत्रियों ने पुनः विचार विमर्श किया। इस बार उन लोगों ने राजवैद्य का आश्रय लिया, जो पूरे देश में अपरधनवंतरी नाम से विख्यात थे। उन्होंने राजवैद्य से पूछा, वैद्यराज, आपको प्राणों को बचाने वाली औषधियों के साथ साथ प्राणों को नष्ट करने वाले विषों का ज्ञान भी अवश्य होगा। क्या विष के प्रयोग से राक्षस की हत्या की जा सकती है? महान बलवान को कुछ ही क्षणों में मार दे, ऐसे कालकूट विष का ज्ञान है मुझे, राजवैद्य ने उत्तर दिया। क्या उस विष के प्रयोग से राक्षस मर सकता है? मंत्रियों ने जिज्ञासा प्रकट की। राजवैद्य मुस्कुराकर बोला, यदि उस विष के प्रयोग के बाद भी कोई प्राणी जीवित रह जाता है तो संसार में ऐसा कोई दूसरा विष नहीं है जो उस प्राणी के प्राणों का हरण कर सके। उसी रात राजवैद्य ने कालकूट विष को विधिपूर्वक तैयार किया और मंत्रियों के हाथ में सौंप दिया। दूसरे दिन जो दो युवक राक्षस का आहार बनने वाले थे, मंत्रियों ने वह विष उन्हें सौंप कर कहा, तुम दोनों इस विष को अपनी मुट्ठियों में बंद रखना। राक्षस जब तुम्हारा भक्षण करेगा तब यह विष भी तुम्हारे साथ उसके शरीर में प्रवेश होना चाहिए। तुम्हारा मरण हो निश्चित है, किंतु उस राक्षस के वध का श्रेय तुम्हें प्राप्त होगा। जब तक सूर्य और चंद्र रहेंगे तब तक संसार तुम्हारा यशगान करता रहेगा। राक्षस दूसरे दिन सदा की भांति आया और उन दो नियत बलशाली युवकों को उठा ले गया। उनके साथ उसके पेट में वह विष भी चला गया, पर इस विष से उसकी कोई हानि नहीं हुई। इसके बाद दूसरे दिन भी उसने अपना नियम पूरा किया। महाराज चतुरसेन ने अपनी महारानी, अन्य संबंधियों, मंत्रियों एवं विशिष्ट नागरिकों को एक स्थल पर एकत्रित कर कहा, आप सब सुनो, मैं अनेक देश जीतकर चक्रवर्ती सम्राट के गौरव पद तक पहुंचा हूँ। मैंने आज तक किसी के सामने अपना मस्तक नहीं झुकाया, लेकिन अब एक अधम राक्षस मुझे असहाय बनाकर मेरी प्रजा का भक्षण कर रहा है। उसका आतंक और उसकी स्वेच्छारित को अगर मैं अब और सहन करता रहूं तो मुझे इस सिंहासन पर बैठने का अधिकार नहीं है। या तो मैं उसका संहार करूंगा या स्वयं काल का ग्रास बन जाऊंगा। सबने राजा से विनती की, महाराज, यह तो जानबूझकर मृत्यु को गले लगाना है। पर सम्राट शत्रुसेन पर अब किसी की बात का कोई असर न हुआ। उन्होंने उत्तर दिया, ऐसे अतताई राक्षस का संहार करने पर ही मैं सम्राट और चक्रवर्ती कहलाने का अधिकारी हूँ। अगर मैं राक्षस का वध कर देता हूँ तो अपने राजा नाम को सार्थक करूँगा, और अगर स्वयं उससे मारा जाता हूँ तो प्रजाओं के कष्ट को अपनी आंखों से देखने का दुर्भाग्य से मुक्त प्राप्त करूँगा।
दूसरे दिन राक्षस नियत समय पर आ पहुंचा। महाराजा चतुरसेन उसके सामने खड़े होकर बोले, अरे अधम, क्या तू मुझे नहीं जानता? मैं अनेक देशों पर विजय प्राप्त कर चक्रवर्ती की उपाधि से सम्मानित सम्राट चतुरसेन हूँ। तुम मुझ पर अपना आधिपत्य जमाना चाहते हो? मैं तुमसे युद्ध करूँगा। अगर मुझे विजय मिली तो मेरी प्रजाएं तुम्हारे अत्याचार से मुक्त हो जाएंगी और अगर तुम जीत गए तो यह राज तुम्हारा हो जाएगा। यह कहकर महाराज चतुरसेन म्यान से अपनी तलवार निकाल ली। राक्षस ने राजा चतुरसेन को बिल्ली के छोटे से बच्चे की तरह उठाकर अपनी हथेली पर रख लिया और व्यंग भरे स्वर में पूछा, ओ, तो तुम मुझ पर विजय पाने की आशा करते हो? लड़ना वीर का लक्षण है, जय पराजय ईश्वर के अधीन है। यह कहकर महाराज चतुरसेन ने राक्षस की हथेली पर अपनी तलवार का वार किया। राजा के वार से राक्षस को ऐसा अनुभव हुआ मानो हथेली में छोटा सा कांटा गड़ गया हो। उसकी हथेली से खून बहने लगा, लेकिन राक्षस ने उसकी तनिक भी परवाह नहीं की। उसने राजा के हाथ से तलवार छीनकर दूर फेंक दी और बोला, चक्रवर्ती राजन, मैं तुम्हारे इस अतिशय साहस से अत्यंत प्रसन्न हूँ। इस पृथ्वी पर तुम्हारे साध्य साहसी वीर सचमुच कोई नहीं है। तुम सच्चे चक्रवर्ती हो। तुम्हें देखकर मैं बहुत प्रसन्न हूँ और अब इस देश को छोड़कर जा रहा हूँ। राक्षस की बात सुनकर राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। उन्होंने पूछा, तुम वास्तव में कौन हो? मेरे देश में किस लिए आए हो और अब यहाँ से क्यों जाना चाहते हो? राक्षस ने कहा, मैं पाताल लोक का निवासी हूँ। वहाँ मैंने समस्त विद्याओं में कुशलता प्राप्त की। उस लोक में मुझे पराजित कर सके ऐसा कोई नहीं रहा। पाताल लोक के राजा ने मेरे पराक्रम को देखकर मुझे अपना सेनापति नियुक्त करना चाहा था, पर मेरी एक व्यवस्था थी। जब तक मैं अपने से अधिक बल पराक्रम वाले वीर का सामना नहीं कर लेता, तब तक मैं एक स्थान पर स्थिर नहीं रह सकता था। यह बात मैंने अपने राजा से कही तो उन्होंने कहा कि पृथ्वीलोक में भ्रमण करते समय तुम्हारी इच्छा पूर्ण होगी, इसलिए मैं पृथ्वीलोक में घूम रहा हूँ। मैं अनेक देशों एवं नगरों में गया, पर कभी किसी ने मेरा सामना नहीं किया, मुझे युद्ध के लिए नहीं ललकारा। इतने वर्षों के बाद मैंने तुम्हारे रूप में एक ऐसे व्यक्ति को देखा जो मुझसे अधिक साहसी और वीर है। मेरी व्यवस्था अब समाप्त हो गई। अब मैं संतुष्ट होकर पाताल लोक के लिए प्रस्थान करता हूँ। वास्तव में तुम चक्रवर्ती राजा कहलाने योग्य हो। तुम पर तुम्हारी प्रजा गति कर सकती है। मैं तुमसे इतना अधिक प्रभावित हूँ, कुछ कह नहीं सकता। अच्छी बात है, अब तुम मुझे विदा करो। यह कहकर राक्षस ने राजा के साथ आलिंगन किया और लंबे लंबे डग मारकर वहां से चला गया।
बेताल ने अपनी कहानी समाप्त कर विक्रमार्क से पूछा, राजन, तलवार खींचकर आक्रमण करने वाले महाराज चतुरसेन को राक्षस ने सहज ही उठाकर अपनी हथेली पर रख लिया। राजा की दिग्विजयी तलवार का वार उसे एक मामूली कांटे की चुभन सा प्रतीत हुआ। फिर राक्षस ने राजा चतुरसेन को अपने से अधिक साहसी वीर क्यों कहा? इसका समाधान अगर आप जानकर भी नहीं देंगे तो आपका सिर फटकर टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। विक्रमार्क ने उत्तर दिया, पाताल लोक के राजा ने राक्षस से पराक्रम से प्रसन्न होकर उसे अपना सेनापति नियुक्त करना चाहा था। इससे पता लगता है कि वहाँ के राजा का बल पराक्रम राक्षस से अधिक था। अगर ऐसा ना होता तो राक्षस सहज ही उसे पराजित कर स्वयं पाताल लोक का राजा बन बैठता। इससे यह भी पता लगता है कि राक्षस में अपने से अधिक शूरवीर व्यक्ति का सामना करने की शक्ति नहीं है। महाराज चतुरसेन में यह क्षमता बहुत अधिक है। वे जानते हैं कि राक्षस सभी दृष्टियों से उनसे अधिक वीर और बलवान है, फिर भी वे उसका सामना करते हैं। यही सच्चे वीर का लक्षण है। अपनी शक्ति के अनुरूप व्यक्ति के साथ लड़ने वाला व्यक्ति साधारण वीर है, किंतु जो अपनी शक्ति से अधिक शक्तिशाली के साथ लड़ने का साहस रखता है वह साहसी वीर है। राक्षस ने यह सहज ही समझ लिया कि साहस में वह राजा चतुरसेन से बढ़कर नहीं हो सकता, इसलिए उसने उन्हें साहसी वीर कहकर अभिनंदन किया और वापस पाताल लोक चला गया। राजा के इस प्रकार मौन भंग होते ही बेताल शव के साथ अदृश्य होकर पुनः पेड़ पर जा बैठा।